जब विंध्य के राजनीतिक सपूतों की बात होगी तो Yamuna Prasad Shastri का नाम शीर्ष पर होगा। Yamuna Prasad Shastri ने अपना पूरा जीवन शोषितों और वंचितों को सौंप दिया। शास्त्री जी दलितों, पीड़ितों और आदिवासियों के हक के लिए आंदोलन का कोई ना कोई मुद्दा वे ढूंढ ही लिया करते थे। सन 77 में पहली बार संसद पहुंचे शास्त्री जी ने विधायकों व सांसदों की तनख्वाह सुविधाएं बढ़ाने का विरोध किया। वे कहते थे, लोकतांत्रिक देश में गरीब जनता के चुने हुए प्रतिनिधि को राजे राजवाड़े जैसा नहीं रहना चाहिए। जैसे देश का आखिरी व्यक्ति अभावों में जीता है, वैसे ही निर्वाचित प्रतिनिधियों को भी जीने की आदत डालनी चाहिए। नमस्कार, मैं Shivendra. आज की इस video में हम बात विंध्य के सपूत Yamuna Prasad Shastri की करेंगे। साल 1955 में राम मनोहर लोहिया के नेतृत्व में गोवा मुक्ति आंदोलन देश में जोर पकड़ रहा था। रीवा का एक नौजवान इस आंदोलन में शामिल हुआ। इस नौजवान का नाम था Yamuna Prasad Shastri. गोवा मुक्ति आंदोलन में Yamuna Prasad Shastri की सक्रिय भूमिका थी। आज़ादी की इस जंग में उनकी एक आंख की रोशनी चली गई। वजह थी पुलिस की पिटाई। पुलिस ने उन्हें इस कदर प्रताड़ित किया कि उनकी दाहिनी आंख की रोशनी चली गई। 1975 में उन्होंने आपातकाल के विरोध में विंध्य क्षेत्र में किसान आंदोलन की अगुवाई की। पुलिस का गुस्सा एक बार फिर Yamuna Prasad Shastri पर बरसा, जिससे उनकी बाईं आंख की भी रोशनी चली गई। लेकिन उनकी नेत्रहीनता उनके संघर्षशील राजनीतिक सफर में कभी बाधक नहीं बनी। शास्त्री जी आपातकाल के दौरान 19 महीने जेल में रहे। 1977 के लोकसभा चुनाव में भारतीय लोकदल पार्टी के टिकट पर रीवा संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। ये किस्सा हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन अब तक इतिहास गढ़ा जा चुका था। देश की संसद में पहली बार कोई दिव्यांग पहुंचा था, जिसकी चर्चा देश ही नहीं बल्कि बीबीसी जैसे विदेशी मीडिया में भी चल पड़ी थी। साल था 1977। देश में आम चुनाव होने थे। रीवा लोकसभा की चर्चा पूरे देश में हो रही थी। शास्त्री जी लोकसभा के लिए चुने गए, यह देश के साथ दुनिया के लिए बड़ी खबर थी। एक रंक ने राजा को हरा दिया। इतना ही नहीं, पहले नेत्रहीन सांसद Yamuna Prasad Shastri ने न केवल महाराजा मार्तंड सिंह बल्कि महारानी प्रवीण कुमारी को भी लोकसभा चुनाव में हरा दिया। लोकतंत्र की शायद यही सबसे बड़ी खूबसूरती है कि एक आम से घर का लड़का महाराजा को चुनाव में पटखनी दे दी। उनकी नेत्रहीनता को लेकर भी तमाम चर्चाएं होती रहीं, लेकिन मेरा मानना है कि शास्त्री जी दुनिया भले नहीं देख पाते थे, पर मन की आंखों से जो कल्पना की, जो सपने देखे, वे दृष्टि वालों को भी मात दे दे। यहाँ पर महाराजा मार्तंड सिंह के व्यक्तित्व की भी सराहना करनी होगी। जिस चुनाव में शास्त्री जी ने मार्तंड सिंह को पराजित कर सफलता पाई थी, उस समय उनके पास प्रचार प्रसार करने के लिए ना ही पैसा था और ना ही वाहन। महाराजा मार्तंड सिंह ने प्रचार प्रसार के लिए शास्त्री जी को पैसे और संसाधन उपलब्ध कराए। ये अपने आप में बड़ी बात थी। ये वो दौर था जब राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता भी स्वस्थ पूर्ण माहौल में हुआ करती थी।
वरिष्ठ पत्रकार जयराम शुक्ल जी कहते हैं कि आइंस्टीन जी ने जो बात महात्मा गांधी के लिए कही थी, हूबहू वही शास्त्री जी के लिए चरितार्थ होती है। आने वाली पीढ़ी शायद इस बात पर यकीन करे कि भारत में हाड़ मांस का ऐसा भी कोई शख्स था जिसकी अहिंसक हुंकार से सत्ताएं हिल जाया करती थी। शास्त्री जी का भी कुछ ऐसा ही मिलता जुलता व्यक्तित्व था। वो कभी आंदोलन से डरे नहीं, अनशन से डरे नहीं, जनता की मांगों को लेकर आए दिन भूख हड़ताल में बैठे रहते थे। उनके अनशनों की खबर सुनते ही प्रशासन में हड़कंप मच जाया करता था। शास्त्री जी हट का एक किस्सा बड़ा मशहूर है। शास्त्री जी अनशन में बैठे थे, तब उनके एक करीबी ने कहा था, शास्त्री जी उम्र बहुत हो गई है, अब अनशन मत किया करिए। शास्त्री जी ने जवाब दिया था, अगर मेरे अनशन से किसी गरीब के घर का चूल्हा जलता है और उसे दो वक्त की रोटी मिलती है तो मैं हर दिन ऐसे अनशन करने को तैयार हूँ। एक बार किसी ने कहा था कि अपने बेटे के लिए टिकट की पैरवी करिए, तो शास्त्री ने कहा था कि मैं अंधा हूँ, अब बेटे की टिकट की पैरवी करने की बात कहकर मुझे धृतराष्ट्र मत बनाओ। शास्त्री जी और चंद्रशेखर की दोस्ती के किस्से भी मशहूर हैं। सन उन्नीस सौ नवासी के दौर में जब वीपी सिंह की सरकार का पतन हुआ और कांग्रेस के समर्थन से चंद्रशेखर प्रधानमंत्री के लिए सक्रिय हुए, तो वे शास्त्री जी से मिलने पहुंचे। शास्त्री जी उन दिनों दिल्ली के एस्कॉर्ट हॉस्पिटल में थे। चंद्रशेखर ने उनके सामने अपने कैबिनेट में मंत्री बनने का प्रस्ताव रखा। सरकार के पतन से आहत शास्त्री ने जवाब दिया कि मेरा तो आपके साथ जाने का प्रश्न ही नहीं उठता, किंतु मेरी राय तो यह है कि चंद्रशेखर जी आप भी यह कुकर्म ना करें, क्योंकि कांग्रेस कभी किसी की सगी नहीं रही। शास्त्री जी चंद्रशेखर के अनन्य मित्रों में से थे। भारत यात्रा में उनके साथ मीलों की दूरियां नापी, पर जब राजनीति सिद्धांतों की बात आई, चंद्रशेखर को भी खरी खरी सुनाने में पीछे नहीं रहे। तो ऐसे थे हमारे विंध्य सपूत Yamuna Prasad Shastri. आज उनकी पुण्यतिथि है। इस मौके पर पूरी Shabd Sanchi की टीम उन्हें नमन करती है। शुक्रिया।